दोस्तों ये है Bajaj Pulsar N S एक सौ पच्चीस सी सी और ये जो कलर आप देख रहे हैं ये है रेड कलर और आज इसी की बारी है। आज की इस वीडियो में इसके बारे में हम लोग पूरा विस्तार से बात करेंगे। एन एस वन ट्वेंटी फाइव के जितने भी कलर हैं एक एक करके सारे कलर मैं आपको दिखा रहा हूँ। आज रेड कलर की बारी है और 2022 में जितने भी लोग एन एस वन ट्वेंटी फाइव लेने वाले हैं इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा क्योंकि मैं आपको ऑन रोड प्राइस के साथ बताऊँगा और इस बाइक के बारे में कुछ अपना ओपिनियन भी दूंगा कि 2022 में अगर आप लेने वाले हैं 125 सीसी की कोई भी बाइक तो उसमें एन एस वन ट्वेंटी फाइव कितनी सही साबित होगी। चलिए शुरुआत करते हैं। आपसे बस एक गुजारिश है, वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ अपनी तरफ से एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। शुरुआत में इसके प्राइस से ही करूँगा, ध्यान रखिएगा। इस वक्त 2022 में इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ अट्ठारह यानी कि one lakh five thousand eight hundred eighteen rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है इस समय। और ये एक्स शोरूम प्राइस अगर आप यूपी की किसी भी शहर में हैं तो यही कंटिन्यू रहेगी, अदरवाइज़ यूपी के बाहर गए हैं तो एक दो हज़ार का सिर्फ फ़र्क आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, इससे ज़्यादा का कोई फ़र्क नहीं होगा। ऑन रोड प्राइस के लिए बस आप थोड़ा सा इंतजार करिए, वीडियो को लास्ट में मैं आपको ऑन रोड प्राइस बता दूंगा। अब देखिए ये जो आप एन एस वन ट्वेंटी फाइव देख रहे हैं एक सौ पच्चीस सी सी सेगमेंट में, ये काफ़ी कम्पिटिटर बाइक है, स्पोर्ट्स सेगमेंट में आती है क्योंकि एन एस वन सिक्सटी और एन एस टू हंड्रेड की तरह ही एकदम हूबहू वही प्रारूप इसको दिया गया है, एकदम उसी तरह स्पोर्टी सेगमेंट में दिखती है। लेकिन इस, इसका जो प्राइस है वो एक सौ पच्चीस सीसी के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा है, मैं आपको आगे बताऊंगा जो ऑन रोड प्राइस निकल के आएगा। यहाँ फ्रंट पे अगर आप देखेंगे तो इसमें मेन हेडलैम्प आपको हेलोजन बल्ब मिलता है। उसके नीचे अगर यहाँ पे सबसे शुरुआत करें ब्रेक वगैरह को लेकर तो यहाँ पे जो आपको ब्रेक मिलता है 240 यानी कि 240 एम एम का इसमें डिस्क लगा हुआ है। एबीएस की कोई चैन आपको नहीं मिलेगी, लेकिन इसमें आपको सीबीएस यानी कि कॉम्बी ब्रेक सिस्टम मिलता है। पिछला ब्रेक लगाएंगे तो अगला ब्रेक साथ में लगेगा, जिसे ए एस बी यानी एंटी स्किड ब्रेकिंग के नाम से जाना जाता है बजाज वालों की तरफ से, ठीक है। और आगे जो सस्पेंशन आपको मिलता है ना ये टेलीस्कोपिक मिलता है। आगे जो टायर मिलता है वो एट्टी बाई हंड्रेड यानी अस्सी बटे सौ का ट्यूबलेस टायर मिलता है जो कि सेवनटीन यानी सत्रह इंच का है। अब आप इसका मेन हेडलैम्प देख रहे हैं जो कि हेलोजन बल्ब मिलता है। ज़्यादातर कंपनियां एलईडी का इस्तेमाल करके नए नए एक्सपेरिमेंट कर रही हैं, लेकिन यहाँ पे एन एस वन ट्वेंटी फाइव में अभी भी आपको हेलोजन बल्ब ही मिलता है। लेकिन और मैं अगर अपनी बात करूँ तो मुझे एक थोड़ी सी यहाँ पे शिकायत है क्योंकि जो इसका उजाला है ना अच्छा है, लेकिन बहुत प्रॉपर अच्छा नहीं है। एलईडी के सामने थोड़ा सा जो है कमज़ोर पड़ जाता है। यहाँ पे देखिए आपको इंजन गार्ड भी देखने को मिल जाता है। और इंजन वगैरह की बात अगर मैं आपको बता दूं तो इसमें आपको four strokes single cylinder two valve का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलता है। आपके इंजन पे जैसे हवा लगेगी वैसे ही आपका इंजन ठंडा होगा। और one twenty four point four five यानी एक सौ चौबीस दशमलव चार पाँच जो है सीसी का इंजन इसमें लगा हुआ है। मैक्स पावर आपको ट्वेल्व यानी बारह पी एस की मिलेगी और मैक्स टॉर्क आपको इसमें ग्यारह यानी कि इलेवन न्यूटन मीटर का आपको देखने को मिलेगा। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं तो पीछे वाले प्रोफाइल पे भी आगे बात करेंगे। यहाँ पे आप कैटलिटिक कन्वर्टर इस समय देख रहे हैं। अब मेरा जो ओपिनियन है ना उसका इंतज़ार आप ज़रूर करिएगा क्योंकि मैं कुछ चीज़ें इसके बाइक के बारे में बताना चाहता हूँ आपको। पीछे जो आपको सस्पेंशन मिलता है वो मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। पीछे जो आपको टायर मिलते हैं वो उसकी अगर मैं बात करूँ तो वो आपको लगभग हंड्रेड बाई नाइन्टी यानी कि सौ बटे नब्बे का देखने को मिलेगा। और ये भी सत्रह यानी सेवनटीन इंच का ट्यूबलेस टायर आपको कंपनी लगा कर देती है।
पीछे किसी भी तरह का कोई भी डिस्क का ऑप्शन अभी तक कंपनी नहीं दे रही है। सिर्फ डिस्क के नाम पे आगे ही आपको डिस्क मिलेगा जिसमें एबीएस नहीं मिलेगा। आ, ये मतलब कहने की कोई बात नहीं, 125 सीसी की बाइक है तो ज़्यादातर लोगों को एबीएस नहीं चाहिए होता है, क्योंकि कंपनी ने अगर एबीएस दिया तो पाँच छः हज़ार रुपये और वो बढ़ा देंगे, नो डाउट। ब्रेकिंग वगैरह अच्छी है इसकी, ब्रेकिंग को लेकर ज़्यादा डाउट नहीं करना है। पीछे वाले टायर की साइज़ भी इस सेगमेंट के हिसाब से, इसके डिस्प्लेसमेंट के हिसाब से सही है। और इस बाइक की जो टोटल लंबाई है ना वो 2012 एम एम की है। इसकी ऊंचाई जो है 1078 एम एम की है। ग्राउंड क्लियरेंस 179 यानी एक सौ उन्यासी जो है एम एम का है, जो कि इंडियन रोड्स के हिसाब से काबिल तारीफ़ है। एलईडी के नाम पे सिर्फ पीछे जो आपको टेल लैम्प मिलता है उसमें आपको एलईडी मिल जाता है, अदरवाइज इसमें कहीं भी, भी एलईडी का इस्तेमाल नहीं किया गया है। साइड इंडिकेटर्स भी आपको 10 वोट के एम्बर बल्ब मिलेंगे। जो पोजीशन लैंप है उसमें भी आपको एलईडी नहीं मिलेगा, जो कि मेन हेडलैम्प के जस्ट नीचे है दोनों साइड पे, ठीक है। इस बाइक का जो कर्व वेट है वो 144 यानी 144 किलोग्राम की ये बाइक है, तो वेट इसका ज़्यादा है, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इस समय आप इसकी सीट देख रहे हैं जो कि स्प्लिट सीट है, जो बैठ के चलाएंगे जो राइडर होंगे उनके लिए काफ़ी कंफर्टेबल सीट है, लेकिन जो पीछे बैठेंगे उनको हार्ड कुशनिंग का इस्तेमाल मतलब सामना करना पड़ेगा। उनकी जो सीट की क्वालिटी है वो राइडर से थोड़ी सी कम है। यहाँ पे देखिए अब आप लेफ्ट हैंडर साइड पे passing switch, low beam, high beam switch, side indicator switch और आपको हॉर्न वगैरह मिल जाता है। और जैसे ही हम इसके राइट हैंडल साइड पे आते हैं तो यहाँ पे आपको इंजन किल स्विच के साथ नीचे आपको सेल्फ स्विच देखने को मिल जाता है। इस यहाँ पे अगर हम मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे कंपनी आपको semi digital meter console provide करती है। पूरी तरह से एनालॉग या फिर पूरी तरह से डिजिटल कंसोल नहीं है, half analogue and half digital console company आपको देती है। अगर मैं एनालॉग की बात करूँ तो जो आपका आरपीएम मीटर है वो आपको एनालॉग में मिलता है, लेकिन जो डिजिटल कंसोल है उसमें अगर आप देखेंगे तो आपको speedometer, odometer, trip meter, time ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। गियर शिफ्टिंग इंडिकेटर इसमें नहीं प्रोवाइड किया जाता है, तो इसके जो डिजिटल मीटर कंसोल है उसको लेके भी मेरी थोड़ी सी शिकायत है कि इसमें इन्फॉर्मेशन और भी ऐड करनी चाहिए इस सेगमेंट के हिसाब से, ठीक है। आपकी क्या राय है आप कमेंट में बताइएगा। चलिए प्राइस की बात लगे हाँ तो आपको बता दूं कंप्लीट प्राइस इसकी कितनी पड़ेगी, तो आप अपना बजट रखेंगे एक लाख पच्चीस हज़ार से एक लाख तीस हज़ार यानी कि one lakh twenty five thousand to one lakh thirty thousand तक आप अपना बजट रखेंगे तो ये बाइक कंप्लीटली आपको देखने को मिल जाएगी। अब बारी आती है मेरे ओपिनियन की कि मेरे हिसाब से ये बाइक आपको लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो देखिए 125 सीसी सेगमेंट में ये काफ़ी स्पोर्टी सेगमेंट में बाइक आती है, लुक वाइज बहुत किलर है नो डाउट, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जैसे कि एलईडी का इस्तेमाल कंपनी नहीं करती है। जो इसकी ब्रेकिंग है वो अच्छी है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव इसकी ब्रेकिंग नहीं लगती है। और तीसरी चीज़ ये है इसका जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि 125 सीसी के हिसाब से इसका प्राइस ज़्यादा है। आपकी क्या राय है आप बताइएगा। और जो मीटर कंसोल कंपनी देती है ना इस पर थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ 125 सीसी में इसमें पावर आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। तो अगर आप रोड पे लेके चलते हैं और नज़दीक से अगर कोई कैप्चर नहीं करेगा तो ये ये नहीं समझ पाएगा कि 125 वाली है या फिर 200 सीसी वाली है या फिर 160 सीसी वाली है। तो ये जो है स्टार्टिंग सेगमेंट में ही आपको एक बेहतरीन स्पोर्टी अपील दे देती है। तो मेरा ओपिनियन यही है कि कंपनी ने अगर कुछ इंप्रूवमेंट इसमें कर दी है तो 125 सीसी की ये one of the best bike हो जाएगी। अदरवाइज़ अगर आप लेना चाहें तो एक बार टेस्ट राइड ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि इसकी सीट हाइट के अकॉर्डिंग जो शॉर्ट शॉर्ट राइडर हैं, जिनकी हाइट कम है, उनको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। उम्मीद है कि आपके डाउट वगैरह मैं क्लियर कर पाया हूँ। इसमें पाँच गियर मिलते हैं और बारह लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। और जो माइलेज की बात है वो ये है कि पैंतालीस से पचास का माइलेज आपको ये आसानी से दे देगी। अगर आप अच्छी राइडिंग क्वालिटी आपकी अच्छी है तो पचास के ऊपर का माइलेज भी आप निकाल सकते हैं। तो चलिए फिर खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।